नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं KUMAR GAURAV आपका आपके अपने YouTube channel VAP STUDY POINT पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, REASONING की क्लास आपकी चल रही है। अब तक आपके तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, अल्फ़ाबेटिक सीरीज़, कोडिंग डिकोडिंग और पेयर फॉर्मेशन। आज की क्लास में हम नया चैप्टर के साथ आए हैं और ये चैप्टर के बारे में बात करते हैं। ये चैप्टर का नाम है DICTIONARY या शब्दकोश। यहाँ से एक क्वेश्चन आपका आ जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो DICTIONARY से रिलेटेड आपके दो तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उनको आज हम करेंगे और इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है आपका DICTIONARY या शब्दकोश, ठीक है। क्वेश्चन किस तरीके से आता है? क्वेश्चन इस तरीके से आता है, arrange the word in alphabetic letter and find the third word. यानी जो भी आपको ये वर्ड दिए हैं, इन वर्ड को आपको अल्फ़ाबेटिक लेटर के क्रम में लगाना है। अल्फ़ाबेटिक लेटर यानी अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम के अनुसार लगाना है कि अंग्रेजी वर्णमाला में क्रम का अनुसार कैसे होता है, पहले ए आता है, फिर बी आता है, फिर सी आता है, इस तरीके से चलता है और सबसे लास्ट में जेड आता है, ठीक है। तो आपको वही करना है, ये जो शब्द आपको दिए हैं इनको अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम अनुसार लगाना है। तो arrange the word in alphabetic letter and find the third word. और आपको कौन सा फाइंड यानी प्राप्त कीजिए और कौन सा निकालना है, थर्ड वर्ड। थर्ड वर्ड निकालना है। पहले तो इन चारों को आपको लगाना है, किसमें लगाना है, अल्फ़ाबेटिक लेटर के सीरीज में या क्रम में लगाना है। उसके बाद फिर आपको जो थर्ड नंबर पे होगा उसको निकालना है, ठीक है। वो सिंगर है, सिंगल है, सिस्टर है या सन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये सभी एस से स्टार्ट हो रहे हैं। तो जब एस से स्टार्ट हो रहे हैं तो अभी हम ये नहीं कह सकते कि कौन सा नंबर एक पे रखा जाएगा, कौन सा नंबर दो पे रखा जाएगा। फिर सबका सेकंड वाला देखते हैं। यहाँ पे एस, एस, एस और एस सभी नंबर एक पर होंगे। उसके बाद यहाँ पे आई है, यहाँ पे आई है। इन दोनों में से अभी पता नहीं लगा सकते कौन सा पहले रखा जाएगा कौन सा बाद में। यहाँ पर भी आई है, बट यहाँ पर यू है। अब आप देखिए कि आई यू से पहले आता है या बाद में आता है। आप सभी जानते हैं कि आई जो है यू से पहले आता है। जब ये पहले आता है तो ये आई वाले जो भी शब्द हैं वो सन से पहले रखे जाएंगे। तो आप कह सकते हैं कि जो अब सन है ये बचा है नंबर चार पे, तो ये नंबर चार पे आ जाएगा। अब देखते हैं सिंगर, सिंगल और सिस्टर, इन तीनों में आगे चलते हैं। यहाँ पर है आपका एन, यहाँ पर भी है आपका एन और यहाँ पे है आपका एस। अब आप देखते हैं कि जो एन है आपका वो एस से पहले आता है या बाद में आता है। आप सभी जानते हैं कि जो एन है वो एस से पहले आता है। जब ये पहले आता है तो आप कह सकते हैं कि फर्स्ट और सेकंड पे इनमें से होगा और थर्ड पे हो गया आपका सिस्टर। उसने कौन सा पूछा था आपसे, थर्ड पूछा था और थर्ड आपका हो गया सिस्टर, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन इस तरीके से आपके पास आ सकता है, ठीक है।
आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। शब्दकोश या जो DICTIONARY है उसको क्रम के अनुसार लिखिए, यानी आपको अरेंज करना है सिर्फ और सिर्फ अल्फ़ाबेटिक लेटर के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसी को भी इसी तरीके से करना है। चलिए आप देखते हैं कि सभी के सभी एच से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। एच से स्टार्ट हो रहे हैं तो अभी आप पता नहीं लगा सकते कि कौन सा शब्द जो है, कौन सा वर्ड जो है वो आप पहले रखेंगे। अब दूसरे जो लेटर है इस पे चलिए, यहाँ पर है आपका ए, ये है आपका ई। ए जो है ई से पहले आता है तो नंबर एक पर ये होगा, उसके बाद ए, फिर ओ। तो आप कह सकते हैं कि ए और ए वाले दो शब्द हैं, फिर ई वाला है और फिर लास्ट में ओ वाला है। जो ओ है वो ई के भी बाद आता है, तो ये तो हो जाएगा नंबर चार पर। जो ई है वो सिंगल है, ये नंबर तीन पर हो जाएगा। इन दोनों में से नंबर एक और नंबर दो हमें निकालना है। आगे चलते हैं, यहाँ पर है हमारा आई और यहाँ पर है हमारा आर। अब आप देखते हैं आई जो है ये इस आर से पहले होगा, तो हेयर जो हो जाएगा नंबर एक पर, हार्मोनिक हो जाएगा नंबर दो पर, हीना हो जाएगा नंबर तीन पर और होस्ट हो जाएगा नंबर चार पर। तो ये आपका शब्दकोश के क्रम अनुसार आपने इसको लगा दिया है। आंसर में आप क्या लिखेंगे, सबसे पहले आपका आ जाएगा हेयर, हेयर के बाद आ जाएगा आपका हार्मोनिक, हारमोनियम, उसके बाद आपका आ जाएगा हीना और उसके बाद आपका आ जाएगा होस्ट। ये लीजिए, अल्फ़ाबेटिक लेटर के जो सीरीज़ है, जो अरेंज करते हैं, जो क्रम से आप लगाते हैं उसको, उससे रिलेटेड क्वेश्चन इस तरीके के ही आते हैं, ठीक है। आप इनको नोट कर लीजिए, उसके बाद फिर आगे एक दो क्वेश्चन और लेते हैं हम, नोट कीजिए। चलिए, ये क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार ये आपके DICTIONARY से रिलेटेड हैं, जो आपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड अभी तक सेकंड जो किए हैं, तो उन्हीं को ध्यान में रखते हुए आपको ये दो क्वेश्चन करने हैं। आपको करना क्या है, अरेंज द अल्फ़ाबेटिक लेटर, ठीक है ना। आपको इनको अल्फ़ाबेटिक लेटर के सीरीज़ में अरेंज करना है, ठीक है। जो आपका शब्दकोश है, जो आपकी अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ है, उसमें क्रम के अनुसार इसको लगाना है और क्रम के अनुसार लगा करके आप देखिए कि कौन सा ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस बार आपके पास पांच शब्द हैं, पांच वर्ड हैं और सभी डी से शुरू हो रहे हैं। तो अगर आप देखें तो ये डी यहाँ पर है, ये चलिए डी वाला आपका क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पर आर है, यहाँ पर आर है और यहाँ पर आर है, ठीक है। यहाँ पर भी आर है, बट यहाँ पर क्या है, आई है। तो आप कह सकते हैं कि ये जो है नंबर एक पर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नंबर दो पर आई है और यहाँ पर आर है, आर आर और आर. आई जो है आर से पहले आता है, आर बाद में आता है। तो ये जो DICTIONARY है ये ड्रिंक, ड्रिंकिंग, ड्राइव और ड्रैकुला से सबसे पहले आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है सबसे पहला नंबर चार से होगा और चार से सभी क्वेश्चन जो ऑप्शन है वो आपके स्टार्ट हो रहे हैं। तो ऑप्शन से भी अगर आप इसको देखें तो भी अभी आगे सॉल्व करना होगा। अब चलते हैं आगे। अब देखते हैं कि जो आर है हमारा, ये आर, ये वाला आर, ये वाला और ये वाला, ये नंबर दो तीन चार पाँच पर होने वाले हैं, ठीक है। ये तो आपका हो ही गया, इसको तो हटा दीजिए, इसको तो आप हटा दीजिए, इसको काउंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इनमें बात करनी है आपको, इनमें देखना है कि इनमें से कौन सा अब नंबर इन दो पर होगा, ठीक है। तो आपने आर को लगा दिया यहाँ से, आर सभी में था। इसके बाद आर के बाद चलते हैं, यहाँ पर आई है, आई, आई और यहाँ पर ए। देखिए आई, आई, आई और ए। आप जानते हैं कि जो ए है वो आई से पहले आता है और आई आपका बाद में आता है। तो जो ड्रैकुला है वो नंबर दो पर हो जाएगा, ठीक है, नंबर दो पर हो जाएगा। तो ये चार पर, जो एक पर है वो चार है और दो पर वो पाँच है, यानी चार और पाँच से शुरू होगा आपका ऑप्शन, चार पाँच चार पाँच। आप कह सकते हैं कि ये वाला आपका नहीं होगा और ये वाला नहीं होगा। अब इन दोनों में से आपका एक ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अभी आपके पास तीन वर्ड और बचे हैं, इनको भी सोल्व कर लेते हैं। ये आई आपका सोल्व, ये आई और ये वाला आई, ठीक है। आई से आगे चलते हैं क्योंकि ये भी आपका जो इसको नंबरिंग मिल गई है, इसको भी अब हटा देंगे हम। अब आप देखते हैं इन तीनों में, इन तीनों में क्या हुआ आपका आई तीनों में है, ठीक है ना, यानी यहाँ तक तो आपका हो गया है। अब यहाँ से आगे एन और एन और यहाँ पे वी। आप देखते हैं कि जो एन है वो वी से पहले आता है और वी सबसे बाद में आता है। अब क्योंकि ये सबसे बाद में आता है तो आपका ये जो हो जाएगा ये सबसे लास्ट में हो जाएगा, और सबसे लास्ट के लिए टोटल आपके पास पाँच वर्ड हैं तो ये नंबर पाँच पे ही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि DICTIONARY आपका नंबर एक पर था, ड्रैकुला नंबर दो पे था। अब हमें क्या देखना था कि इन तीनों में से नंबर तीन पे कौन सा आएगा। नंबर तीन पे इसमें से और इसमें से आने की संभावना है, ये तो आपका लास्ट में ही आएगा ना, क्योंकि इसमें जो है वी आ चुका है और इन दोनों में अभी आपका एन है, और जो एन है वो वी से पहले आता है, तो ये नंबर पाँच पे ही पहुंचेगा। ये हो जाएगा आपका नंबर तीन और नंबर चार में से इनमें से एक हो जाएगा। चलिए एन आपका यहाँ से और एन आपका यहाँ से, उसके बाद के आपका यहाँ से, के आपका यहाँ से, ये यहाँ से ख़त्म हो गया है, ये आगे चल रहा है, तो ये हो जाएगा आपका नंबर तीन पे और ये हो जाएगा नंबर चार पे। अब ये आपकी सही सीरीज़ बनी है एक दो तीन चार पाँच, यानी चार पाँच एक दो तीन, चार पाँच एक दो तीन, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आपको लगाना है, ठीक है। उसके बाद इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। बैंकट, बैंगल, बैंडेज, बैंटेम और यह है बेंगलोर, ठीक है। अब इन पांच वर्ड में आपको अंग्रेजी वर्णमाला जो आपके अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ है उसको अरेंज करना है, ठीक है ना, सही तरीके से। तो चलिए देखते हैं, सारे के सारे बी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो बी तो आपका ये कट हो गया। उसके बाद आगे चलते हैं, सभी में ए भी आ रहा है, सभी में ए आ रहा है, ठीक है। उसके आगे चलते हैं, यहाँ पे एन है, एन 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 और एन, एन भी सभी में है, एन भी सभी में है। अब यहाँ से आगे चलते हैं, यहाँ से आगे बात बनेगी, ठीक है। देखिए यहाँ पर है क्यू, यहाँ पर है टी, क्यू टी, और यहाँ पर क्या है जी, यहाँ पर जी, यहाँ पर डी। तो आप देखते हैं कि देखो जी और जी, ये जी जो है ये क्यू से भी पहले आता है, ये टी से भी पहले आता है, और डी जो है वो जी से भी पहले आता है। तो आप कह सकते हैं कि नंबर एक पर तो हो जाएगा आपका तीन, नंबर एक पर हो जाएगा तीन। अब इस तीन को आप हटा दीजिए अपनी काउंटिंग से, ये हट गया, ठीक है। अब इन चारों में आपको आगे चलना है। इन चारों में आप देखेंगे क्योंकि ये क्यू और एन ये तो आपके दोनों के दोनों जी के बाद में आते हैं, तो ये दोनों तो आपके हट जाएंगे, ये लास्ट में ही आने वाले हैं। अब इन दोनों में से एक आएगा, ठीक है। यहाँ पर ये नंबर एक पर हो गया। अब देखते हैं जी यहाँ पर भी है, जी यहाँ पर भी है, उसके बाद ए यहाँ पर है और यहाँ पर एल है। आप जानते हैं ए जो है वो एल से आपका पहले आता है, तो आप कह सकते हैं कि ये जो है नंबर दो पे आ जाएगा, ये पाँच हट जाएगा, ये नंबर तीन पे आ जाएगा, ये भी दो हट जाएगा, क्योंकि दोनों में क्या आ रहा है, जी आ रहा है, ये हम इन दोनों पे कर रहे थे। अब इन दोनों में देखना है, इन दोनों में क्या देखना है, क्यू और टी में देखना है। अब ये बताइए कि आपका क्यू पहले आता है या टी आता है, ठीक है ना। तो आप जानते हैं कि जो क्यू है वो पहले आता है, टी बाद में आता है। क्यू का जो और ये टी, ये सत्रह और ये बीस, ठीक है ना। तो बीस से पहले आपका सत्रह आता है, तो आप कह सकते हैं कि जो ये क्यू वाला है ये हो जाएगा आपका नंबर चार पे और ये टी वाला हो जाएगा नंबर पाँच पे। तो इस हिसाब से आप कह सकते हैं कि नंबर एक पर तो है तीन, चलिए तीन सभी में है। नंबर दो पर है पाँच, इसमें पाँच नहीं है, ये हट जाएगा, इसमें पाँच नहीं है, इसमें पाँच नहीं है, इसमें पाँच है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। बाकी आगे भी मिला लो, पाँच के बाद आप देखते हैं, हम्म, उसके बाद नंबर दो पर पाँच, नंबर तीन पर दो ये रहा, नंबर चार पर एक ये रहा, और नंबर पाँच पर चार ये रहा, ठीक है। तो आपका आंसर मैच कर रहा है। तो ये थी आपकी DICTIONARY से रिलेटेड, यानी जो आपकी अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ होती है वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और क्वेश्चन इसी ही तरह के आते हैं, इससे अलग कुछ नहीं आता है। बस आपको क्या लगाना है, उनको सीरियल से क्रम से लगाना है, अरेंज करना है एक सही अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ में, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कभी-कभी, आप इसको नोट कर लीजिए, उसके बाद आगे क्वेश्चन देखते हैं। चलिए कुछ और क्वेश्चन हम देख लेते हैं। ये अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ से अलग तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इसमें पूछ लिया जाता है कि चार अक्षर आपको दे दिए और इनसे कुल कितने शब्द बन सकते हैं, यानी आपको अक्षर दे सकता है, ठीक है, और उनसे शब्द पूछ लेगा कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। आप मान लीजिए कि आपका ये जो के है, और ये एल है। अगर के और एल दे दे और पूछ ले कि इनसे बताइए कितने शब्द बना जा सकते हैं, ये तीन अक्षर हैं, इनसे कितने शब्द बनाए जा सकते हैं, ये पांच अक्षर हैं, इनसे कितने शब्द बनाए जा सकते हैं, दो इसमें के आ गए हैं, अब कितने शब्द बनाए जा सकते हैं, अब इसमें तीन के आ गए हैं, अब इसमें कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। तो क्वेश्चन इस तरीके से आपके एग्जाम में आ जाते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हम समझ लेते हैं कैसे करने होते हैं। हमारे पास चार अक्षर हैं, चार अक्षर कौन कौन से हैं, आर डी ई ए, और इनसे कुल कितने शब्द बन सकते हैं। अच्छा काउंट कीजिएगा, वन टू थ्री फोर, टोटल कितने लेटर हैं, टोटल फोर लेटर हैं। ये फोर का आपको क्या करना होता है, फोर का फैक्टोरियल निकालना होता है, ठीक है ना। और इसका निकालने के बाद आपका जो भी आंसर आएगा उतने ही शब्द बन सकते हैं। और इसको सोल्व करने के लिए क्या होता है, इसको जब आप सोल्व करते हो तो ये चार, फिर तीन, फिर दो और फिर एक, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, तो आप कह सकते हैं कि चौबीस शब्द बन सकते हैं। अच्छा ये अगर इस पे हम बात करें, अगर आपको समझ में नहीं आया तो ये मैथ का पार्ट होता है। इसमें हमें क्या करना होता है, ये एन है और ये फैक्टोरियल है। जब हम इस फैक्टोरियल को, एन को फैक्टोरियल से बाहर निकालते हैं तो एन बाहर आ जाता है, फिर अंदर क्या होता है, एन माइनस वन बच जाता है, ठीक है। यानी एन अगर आप बाहर निकाल लोगे तो अंदर एक माइनस बच जाएगा। उसके बाद फिर आप क्या करोगे, इस एन को बाहर निकाला और फिर एन माइनस वन को बाहर निकाला, फिर एक माइनस हो जाएगा, फिर फैक्टोरियल में। इसी तरीके से ये निकलता रहता है, ठीक है, अंदर बच जाता है माइनस में। जैसे आपका फैक्टोरियल चार है, चार को बाहर निकाला, चार में से एक माइनस कर दोगे, अंदर बचा तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। फिर ये चार आ गया, चार में से तीन ये आ गया, फिर जो तीन बचा तीन में से एक बाहर आ जाएगा, यानी अंदर माइनस कर देंगे, तीन बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से निकालते हैं, और कब तक निकालते हैं, जब तक कि आपका एक ना आ जाए। तो इस तरीके से फैक्टोरियल चार को मैंने सॉल्व किया, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो आर डी ई ए से कुल कितने शब्द बन सकते हैं, कुल चार बन सकते हैं, सॉरी चौबीस बन सकते हैं, इसको नोट कर लीजिए। अगर हम बात करें इसमें आपका एक ए और लग जाए, ठीक है ना, एक ए और लग जाए तो आप देखते हैं कि ए और ए दो रिपीट हो रहे हैं। जब दो रिपीट हो रहे हैं तो अब क्या करेंगे, अब किस तरीके से निकालेंगे, अब आप करेंगे कि टोटल पाँच हो गए हैं और पाँच का फैक्टोरियल निकाल देते हैं, ठीक है, बट आपका आंसर गलत हो जाएगा। इसमें टोटल पाँच हो रहे हैं, पाँच का फैक्टोरियल तो निकलेगा, बट अपॉन में क्या करेंगे, अपॉन में दो जो हैं वो कॉमन हो रहे हैं, तो इसलिए दो का फैक्टोरियल नीचे निकाल देंगे।
ठीक है, इसको सोल्व कीजिए। जब इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच गुना चार गुना तीन गुना फैक्टोरियल दो। अंदर तो फैक्टोरियल दो बचेगा, जब तक मैं दो को बाहर नहीं निकालूंगा तब तक एक नहीं बचेगा, और नीचे फैक्टोरियल दो है, दो से दो कट जाएगा। सोल्व कर लीजिए, पाँच चौक बीस और बीस तिया साठ। टोटल कितने शब्द बन जाएंगे? टोटल बन जाएंगे आपके साठ। ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। इसके बाद एक क्वेश्चन और देख लेते हैं यहीं से, इसको रफ कर देता हूँ। ये डबल वाला था, और अगर ट्रिपल भी आ जाए, जैसे मान लीजिए आपके पास क्वेश्चन दे दिया R double D triple E और लास्ट में दे दिया आपको ए। ठीक है, आपको ये दे दिया, तो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे ये भी देख लीजिए। सबसे पहले तो नंबर ऑफ टोटल नंबर देखिए कितने हैं, ठीक है ना, one two three four five six seven, total number है सेवन। सेवन का फैक्टोरियल तो हो जाएगा ऊपर अपॉन में। कॉमन देखिए डी दो हैं, ई तीन हैं, तो आप क्या करेंगे, दो फैक्टोरियल मल्टीप्लाई फैक्टोरियल तीन, ये ई के लिए तीन और ये डी के लिए दो लगा देंगे और टोटल नंबर सात है। इस तरीके से सोल्व कर देंगे। पहले क्या था, पहले डबल आया था तो हमने सिर्फ और सिर्फ दो को रखा था, अगर ट्रिपल आता तो तीन को रखते, ठीक है ना। अब ये डबल आ गए हैं, ये ई ट्रिपल है और डी डबल है, तो डबल वाला दो और ट्रिपल वाला तीन। सॉल्व कर लीजिए, सात गुना छः गुना पाँच गुना चार गुना फैक्टोरियल तीन, नीचे फैक्टोरियल दो गुना फैक्टोरियल तीन, फैक्टोरियल तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, सात छः बयालीस गुना पाँच गुना ये चार जो है इसको दो गुना दो तोड़ दीजिए, दो दूनी चार, और नीचे इस दो को निकालोगे बाहर एक आ जाएगा, दो से दो कट जाएगा, ये बयालीस और ये पाँच दूनी दस, और मल्टीप्लाई करोगे चार सौ बीस, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। DICTIONARY में इतना ही काफ़ी है, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए, और DICTIONARY से रिलेटेड यही क्वेश्चन आते हैं, इससे अलग और कुछ नहीं आता है। तो आप इतना भी अगर कर लेते हैं तो DICTIONARY में आप बहुत अच्छे से कर लेंगे। और PRACTICE SET जो है उनको लगाते रहिए। अगर सभी क्वेश्चन नहीं कर सकते हैं तो जितने चैप्टर आपके करा दिए गए हैं उन चैप्टर के क्वेश्चन को आप करते रहिए, ठीक है, तो जिससे कि आपकी तैयारी चलती रहे। और अभी आप इसको नोट कीजिए, उसके बाद देखते हैं अगर समय बचता है तो आपका नेक्स्ट जो चैप्टर है वो स्टार्ट कराते हैं, अन्यथा कल की क्लास में हम उसको देखेंगे। ठीक है, नोट कीजिए इसको। चलिए बच्चों आगे चलते हैं।
नया चैप्टर हमने डाल लिया है, इस चैप्टर को भी देख लेते हैं। ये भी छोटा सा चैप्टर है जैसे पहला था जो DICTIONARY था आपका। चैप्टर का जो नाम है वो है WORD FORMATION, शब्द गठन, ठीक है। और ये शब्द गठन जो WORD FORMATION है ये किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछता है, ये पूछता है आपको अक्षर दे देगा या कोई शब्द दे देगा, ठीक है ना, वर्ड दे देगा या लेटर दे देगा और बोलेगा कि ये जो लेटर आपको दिए हैं इन लेटर से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है, कौन सा वर्ड बनाया जा सकता है, या ये जो आपका वर्ड दिया है ट्रिब्यूनल, इससे कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। दो तरीके से पूछता है, ठीक है, कौन सा शब्द बनाया जा सकता है और कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। अच्छा, <coughs> जो शब्द बनाया जा सकता है, जो शब्द बनाया जा सकता है उसके जितने भी अक्षर हैं वो सारे के सारे अक्षर इसमें मिल जाएंगे, और जो शब्द नहीं बनाया जा सकता उसके अक्षर इसमें नहीं मिलेंगे। बस ये चीज़ आपको समझनी है। और एक से लेके दो क्वेश्चन पूछ लेता है एग्जाम में, कुछ एग्जाम में ऐसे भी आते हैं जिसमें ज़्यादा क्वेश्चन भी पूछ लेता है, ठीक है ना। तो बस आपको ये ध्यान में रखना है और इसमें तो आपको कुछ ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। चलिए क्वेश्चन को करते हैं। P C L O E R G L. अब देखिए कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। सबसे पहले हम देखते हैं कॉलेज। सी ये रहा, ओ ये रहा, डबल एल, एल और एल, डबल एल हो गया, ई ये रहा, उसके बाद जी है इसमें नहीं है, तो मतलब कॉलेज तो नहीं बनाया जा सकता। अब देखते हैं पी एल ओ डब्ल्यू को। पी ये रहा, एल ये रहा, ओ ये रहा, डब्ल्यू है इसमें नहीं है, ये भी नहीं बनाया जा सकता। प्ले ओ देखते हैं, पी रहा, एल है, ए नहीं है इसमें, ये नहीं बनाया जा सकता। आर है, ओ है, एल है और ई, ई भी है, तो रोल बनाया जा सकता है, ठीक है। P C L O E R G L से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है? रोल बनाया जा सकता है, बाकी ये तीन नहीं बनाए जा सकते। आपका आंसर सही हो गया। आगे चलते हैं, ट्रिब्यूनल से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता, देखते हैं। यहाँ से लास्ट से स्टार्ट करते हैं। एल इसमें है, हाँ है, ए भी है, टी, टी भी है, ये रहा, आई, आई भी है, एन, एन भी है। लेटिन बनाया जा सकता है, हमें देखना है कि कौन सा नहीं बनाया जा सकता, नहीं तो लेटिन बनाया जा सकता है, ये आपका आंसर नहीं होगा। ब्रेन देखो, बी आर ए ये रहा, आई ये रहा और एन ये रहा, ब्रेन भी नहीं बनाया जा सकता, ठीक है ना, ब्रेन बनाया जा सकता है इससे। अर्बन देखो, U R B A N, urban भी बनाया जा सकता है। अब बचता है tribal, T R I B L E नहीं है इसमें, तो आपका जो ये है ना T R I B L E, ये नहीं बनाया जा सकता, बाकी सब बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन हो गए, आप इनको नोट कीजिए और क्वेश्चन देखते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है, ठीक है। तो देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, ये एनिमिनेशन होगा या एग्जामिनर होगा एनिमल या नेशनल। चेक करते हैं एग्जामिनेशन से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। सबसे पहले क्या देखते हैं, नेशनल से देखते हैं। एन है, ए है, टी आई ओ एन, उसके बाद ए, इसमें एल नहीं है तो ये नहीं बनाया जा सकता। एनिमल को देखते हैं, ए है, एन आई एम, ये रहा, ए है, एल नहीं है, इसमें एल नहीं है, ये भी नहीं बनाया जा सकता। अच्छा, E X A M I N, उसके बाद ई देखिए, इसमें ई सिर्फ एक ही है और वो पहले आ चुका है, दूसरा ई नहीं है, ठीक है, और इसमें आर भी नहीं है, तो ये भी नहीं बनाया जा सकता। Animation, animation A A N I M A, उसके बाद टी आई ओ एन, ये बनाया जा सकता है, ठीक है। तो आपका एग्जामिनेशन है, एग्जामिनेशन से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है, एनिमेशन बनाया जा सकता है। इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, इससे अलग क्वेश्चन नहीं आते हैं, आप इनको आराम से कर सकते हैं। तो आज की क्लास में दो आपके चैप्टर हो गए हैं, चैप्टर नंबर वन DICTIONARY, ठीक है, और चैप्टर नंबर दो आपका WORD FORMATION। ये दो चैप्टर ज़्यादा आपके बड़े नहीं हैं, छोटे ही चैप्टर हैं, और क्वेश्चन इसमें से एक एक दो दो ही आते हैं, ज़्यादा नहीं आते हैं। आप इनको आज अच्छे से तैयार कीजिए और हम अब आपको कल की क्लास में मिलते हैं। कल एक नए चैप्टर के साथ हम आपसे मिलेंगे, ठीक है। तो हमारे जो चैप्टर चैनल है VAP STUDY POINT, आप प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, और आपको जो भी यहाँ पर त्रुटि नज़र आती है वीडियो से रिलेटेड, वैसे कॉन्सेप्ट में कोई त्रुटि नहीं है, जो हम करा रहे हैं वो बिल्कुल आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है, क्योंकि हम उस पर गहन अध्ययन करते हैं, उसके बाद आपके लिए लेकर आते हैं। तो आप उस चीज़ को हमारे चैनल का सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपना साथ बनाए रखिए। चलिए कल की क्लास में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।